नमस्ते विद्यार्थियों, पिछली कक्षा में हम लोग बड़े भाई साहब का, की पृष्ठभूमि पढ़े और साथ ही साथ कहानीकार मुंशी प्रेमचंद के बारे में संक्षिप्त जानकारी प्राप्त किए। आज हम बड़े भाई साहब कहानी पढ़ेंगे। चूँकि कहानी लंबी है, इसलिए पढ़ने में समय लगेगा और शुरू करने से पहले दो तीन बातें और जान लेते हैं। एक बात ये कि दोनों भाई हॉस्टल में रहते हैं। दूसरी बात कि इस कहानी में प्रेमचंद की शैली कहीं-कहीं व्यंग्यात्मक हो गई है। दो तीन जगह ऐसे हैं जहां व्यंग शैली में लेखक व्यंग शैली का अनुसरण किया है लेखक लेखक ने। अब इस कहानी के बारे में हम लोग विषय वस्तु पर चर्चा करेंगे। कहानी का जो पहला अनुच्छेद है वहीं से व्यंग, वहां हमें व्यंग का पुट देखने को मिलता है। भाई साहब पांच साल बड़े थे और तीन दर्जे आगे थे। अब लेखक का कहना है, लेखक यानी छोटा भाई, लेखक और मैं दो शब्द, दोनों ही शब्द पाठ में छोटा भाई के लिए आया है और कहीं-कहीं कथा नायक भी आया है। तो ये तीनों नाम छोटा भाई का ही है। अब लेखक या छोटा भाई का कहना है कि भाई साहब जो हैं वो एक साल का काम कभी-कभी दो साल में करते थे और कभी-कभी तो एक साल का काम करने में उन्हें तीन साल भी लग जाता था। कहने का अर्थ एक ही क्लास में दो साल और तीन साल पढ़े रहते थे। और इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि भाई साहब शिक्षा की जो बुनियाद है, जो नींव है, उस, उस वो मजबूत डालना चाहते थे ताकि उस पर आलीशान भवन बनाया जा सके। भवन जितना ही जितना ही ऊंचा बनाना हमें होता है, शानदार बनाना होता है, नींव उतनी ही गहरी होती है। नींव बुनियाद से तात्पर्य है भवन का वह हिस्सा जो पिलर के रूप में जमीन के अंदर रहती है। अब पंक्ति आई है कहानी में पहले ही अनुच्छेद में, बुनियाद ही पुख्ता न हो तो भवन कैसे पायदार बने। पायदार भवन जो भवन पिलर पर बनता है, जो आसपास हमारे बन नजर आते हैं अपार्टमेंट। अब चूंकि वो बड़ा बड़े थे और छोटा भाई छोटा था, चाहे वो एक साल का काम दो साल में करे, तीन साल में करे, लेखक।
की दृष्टि में जो वर्णन किया जा रहा है वो सकारात्मक पुट लगता है कि है, लेकिन दरअसल अगर कोई एक साल का काम दो साल में करता है या तीन साल में करता है, शैली चाहे हम जो भी अपना लें, यह किसी का गुण नहीं हो सकता। ये अवगुण ही रहेगा। हमें काम समय पर करना चाहिए। बुनियाद मज़बूत करने का अर्थ ये नहीं है कि हम बेवजह वक्त बर्बाद करें। पर लेख, बड़ा भाई बड़ा था और लेखक छोटा था। अब वो इस बात को बड़े बड़े ईमानदारी से स्वीकार करता है कि बड़े भाई साहब को डांट डपट करने और निगरानी करने का पूरा अधिकार था और छोटे भाई की शालीनता इसी में थी कि वह उनकी हर बात को आज्ञा समझकर उसका पालन करे और पूरे पाठ में हमें यह नज़र आता है। बड़ा भाई बहुत ही अध्ययनशील था। स्वभाव से ही अध्ययनशील था। हमेशा किताब खोले हुए बैठे रहते थे और मन जब थक जाता था, थकान को मिटाने के लिए, मन को आराम देने के लिए किताब की हाशियों पर कुत्ते बिल्लियों का चित्र बनाया करते थे। हाशिया से तात्पर्य है किताब में जो, किताब के पन्नों में जो खाली जगह होता है, उसी को हाशिया कहा गया है। कुत्ते बिल्लियों के चित्र बनाया करते थे। कभी एक शेर को ही सुंदर अक्षरों में लिखते थे, कभी पूरा वाक्य लिखते थे और फिर उसे कई तरह से लिखते थे। एक बार लेखक देखता है कि वे उनकी किताब की हाशियों पर कुछ अनमेल शब्द लिखे हुए हैं, जैसे श्रीयुत, उसके बाद डॉट डॉट बनाया हुआ है, बिंदु बिंदु दिया हुआ है, फिर आगे चलकर लिखा हुआ है श्रीयुत राधे श्याम जी, फिर डॉट डॉट बनाया हुआ है, बिंदु बिंदु बनाया हुआ है और लिखा हुआ है अमीना, फिर बिंदु बिंदु और उसके बाद भाई, फिर बिंदु बिंदु भाई भाई और फिर बिंदु बिंदु देकर एक उदास चेहरा बनाया हुआ है। छोटा भाई इसको समझने का बहुत प्रयास करता है, लेकिन समझ नहीं पाता। बहुत प्रयास करता है, जितनी बुद्धि है अपनी बुद्धि लगा देता है, लेकिन समझ नहीं पाता और बड़े भाई से पूछने का साहस नहीं जुटा पाता है। सोचता है अगर उनसे पूछूँगा तो ये छोटा मुँह बड़ी बात हो जाएगी। ठीक इसके विपरीत छोटा भाई का मन पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगता था। एक घंटा भी पढ़ना उसके लिए पहाड़ जैसा था।
जैसे ही मौका पाता, वो हॉस्टल से निकलकर मैदान में चला जाता, कंकड़ियाँ उछालता, कागज़ की तितलियाँ बनाता, दोस्तों से गप्पे करता, चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूदता और फाटक पर खड़ा होकर, जो प्रमुख गेट है, उस पर खड़ा हो जाता, उसको आगे पीछे करता और मोटर कार का आनंद लेता। लेकिन जैसे ही खेलकर कमरे में आने लगता, वह भीगी बिल्ली बन जाता। वह दबे पांव आता, बहुत प्रयास करता कि भाई साहब की नज़र बचाकर वह कमरे में जाकर बैठ जाए, पढ़ने लगे। लेकिन यह उसके लिए संभव नहीं था, यह ऐसा नहीं हो सकता था। वह भाई साहब से बहुत डरता था, उनके साय से भी, परछाई से भी दूर रहने का प्रयास करता था, लेकिन ऐसा कभी मुमकिन नहीं हुआ। जब भी वह खेल कर जाता, भाई साहब एक ही सवाल हमेशा पूछते, कहाँ थे? और छोटा भाई कुछ नहीं बोलता, सिर झुकाए चुपचाप खड़ा रहता, जैसे वह स्वीकार कर रहा हो कि उसने गलती की है, उसने अपराध किया है और उसे दंड मिलना चाहिए। बड़ा भाई साहब उसे बहुत डांटते, कहते कि अंग्रेजी पढ़ना कोई सामान्य बात नहीं है, कोई खेल नहीं है। अच्छे अच्छों को भी सिर्फ कहने के लिए आती है अंग्रेजी। और पढ़ाई तुम अगर सोचते हो कि इस तरह से खेल कूद कर तुम पढ़ जाओगे तो ये तुम्हारी भूल है, तुम्हारी गलती है। पढ़ाई ये विद्या ऐसे ही नहीं आती है, इसमें खून जलाना पड़ता है। इसके लिए खुद अपना उदाहरण देते हैं बड़े भाई साहब और कहते हैं कि मैं दिन रात पढ़ते रहता हूँ, इतने खेल तमाशे होते हैं, टूर्नामेंट होते हैं, वे कहीं नहीं जाते, बावजूद इसके एक ही दर्जे में दो दो साल और तीन तीन साल पड़े रहते हैं। और वो कैसे सोच लिया किस तरह से खेल कूद करके और पास हो जाएगा। अगर जिंदगी खराब करनी है, वह वह अपनी जिंदगी खराब क्यों कर रहा है? अगर उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो वह गांव चले जाए। दादाजी की यानी पिताजी की गाढ़ी कमाई को बर्बाद क्यों करता है? अपनी जिंदगी खराब क्यों करता है? भाई साहब की बात सुनकर, लताड़ सुनकर छोटा भाई आंसू बहाने लगता, उसके जिगर के टुकड़े टुकड़े हो जाते। कुछ देर के लिए तो उसके मन में, उसका मन निराश हो जाता। वह सोचने लगता, भाई साहब ठीक ही कह रहे हैं।
पढ़ाई उसके बस की बात नहीं है। भाई साहब जितना पढ़ाई करते हैं, ये सोचकर ही उसे चक्कर आने लगता। और उसके मन में बात आती कि उसे सच में गाँव चले जाना चाहिए। लेकिन कुछ ही देर के बाद निराशा के बादल छट जाते। वह सोचता कि नहीं, अब जी लगाकर पढ़ाई करेगा। भाई साहब को डांटने का मौका नहीं देगा। और झटपट निराशा उसकी दूर हो जाती, वह झटपट एक टाइम टेबल बना लेता और सोचता कि अब उस पर उसका ये पालन करेगा और भाई साहब को डांटने का मौका नहीं देगा। लेकिन टाइम टेबल बना लेना अलग बात है और अमल करना उस पर अलग बात। दूसरे ही दिन से उसका टाइम टेबल ऐसा होता कि सुबह पाँच बजे से लेकर रात्रि के ग्यारह बजे तक का टाइम टेबल बनाता और उसमें खेलने की जगह नहीं होती। रात में खाना के बाद सिर्फ़ आधा घंटा कमरे के सामने टहलने की जगह होती। परिणाम यह होता कि दूसरे ही दिन से टाइम टेबल की अवहेलना शुरू हो जाती। मैदान की सुखद हरियाली, कबड्डी के दावघात, वॉलीबॉल की स्फूर्ति उसे अनिवार्य और अज्ञात रूप से अपनी ओर खींचती और वह खींचा चले जाता। न तो उसे वो जानलेवा टाइम टेबल याद रहती, न आँख फोड़ किताबें। वह खेलने में मगन हो जाता। जिस तरह से, जिस तरह से मौत और विपत्ति के बीच भी आदमी माया मोह के बंधन में जकड़ा रहता है, उसी तरह से चाह कर भी छोटा भाई खेल की अवहेलना नहीं कर पाता। लेकिन जैसे ही कमरे में जाता, वह भीगी बिल्ली बन जाता। एक नंगी तलवार हमेशा उसके सिर पर लटकते रहती, अर्थात खतरा बना रहता। इसी तरह से समय बीतता चला गया, वह खेलने जाता, आता डांट सुनता, लेकिन खेल को छोड़ नहीं पाता। समय गुजरता चला गया और सालाना इम्तहान होता है। अब इम्तहान के बाद क्या होता है, हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। आप वीडियो देखेंगे और इसमें प्रयुक्त जो मुहावरे हैं उसको कॉपी में लिखेंगे और वीडियो देखकर समझने का प्रयास करेंगे। शेष अगली कक्षा में हम लोग पढ़ेंगे। धन्यवाद।